हेलो स्टूडेंट, तो आज हम एक नई सीरीज चालू करने जा रहे हैं, या आप बोल दीजिए नया सब्जेक्ट चालू करने जा रहे हैं, system analysis and design. तो कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर मिलेंगे। ओके, तो बिल्कुल बेसिक से चालू करेंगे हम और बिल्कुल डिटेल में और बिल्कुल स्लोली चलेंगे, गो स्लो। अगर किसी को लगता है कि वीडियो स्लो है तो प्लीज़ उसको आप फास्ट फॉरवर्ड कर दीजिए। देखिए जो हम चालू कर रहे हैं SED, system analysis and design. तो सबसे पहला जो अपना वीडियो है वो है इंट्रोडक्शन। तो आज हम देखेंगे इंट्रोडक्शन क्या है। तो देखिए सेड की फुल फॉर्म क्या है, system analysis and design. तो अगर आपको सेड जो सब्जेक्ट है उसको समझना है तो आपको मोटे तौर पे समझना पड़ेगा कि इसके अंदर हम एक प्रोजेक्ट की बात करेंगे, एक सिस्टम की बात करेंगे। तो वो सिस्टम क्या होगा क्या नहीं होगा आगे हम पढ़ेंगे। अगर मोटे तौर पे अगर अभी मैं बात करूं तो system means anything which you can feel, see, जो भी चीज़ आप देखते हैं वो सारी सिस्टम हो सकती है। जैसे ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग भी एक सिस्टम है, कंप्यूटर, कंप्यूटर भी एक सिस्टम है, बिजनेस, बिजनेस भी एक सिस्टम है, पेरोल, पेरोल भी एक सिस्टम है, रेलवे मैनेजमेंट, रेलवे मैनेजमेंट भी एक सिस्टम है, हॉस्पिटल मैनेजमेंट वो भी एक सिस्टम है, वेदर फोरकास्टिंग के लिए डेटा कैलकुलेट करना ये भी एक सिस्टम है। ओके, तो सिस्टम के भी अलग अलग टाइप्स होते हैं, क्या होते हैं क्या नहीं होते हैं वो वन बाय वन हम सारे जो डिटेल के अंदर पढ़ेंगे। आज हम देखेंगे इंट्रोडक्शन। तो डेफिनेशंस लिखनी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाते हैं। ये सारे के सारे स्टैंडर्ड डेफिनेशंस है जो रेफरेंस से ली हुई है, इसलिए लिखना जरूरी है। अगर आप चाहते हैं इसको राइट करना चाहे तो राइट कर लीजिए, अगर आप चाहते हैं कि इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मेरा जो काम रहेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको समझाने का रहेगा। ओके, तो मैं कंटेंट यहाँ पे पहले से लिख के रखूँगा और मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो देखिए हम क्या पढ़ रहे हैं, introduction. SED is a study in which we learn how to analyse an existing and execute a better one. देखिए सेड जो है उसको पढ़ने का मेन मकसद क्या है, अगर कोई प्रोजेक्ट या सिस्टम पहले से ही चल रहा हो तो उसको हम क्या करेंगे, लर्न करेंगे, वो कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है वो सीखेंगे। और अगर उसको पढ़ के अगर मैं कुछ अच्छा कर सकता हूँ, कोई अपग्रेड वर्जन ला सकता हूँ, तो वो मैं कोशिश करूंगा। तो इस जो अप्रोच है उसको हम क्या बोलेंगे, SED. SED is a study in which we learn how to analyse an existing. जो सिस्टम पहले से ही बन चुका है उसको मैं एनालाइज करूंगा। मान लीजिए आपका वर्किंग ऑफ कंप्यूटर है, तो ये कंप्यूटर सिस्टम कैसे काम कर रहा है। पुराने जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम है उसके अंदर हमने देखा वैक्यूम ट्यूब्स रहती है, ट्रांजिस्टर्स रहता है, एस आईसीज रहती है। ओके, और आज के समय वो किसने कन्वर्ट कर ली सारी सारी हमारे माइक्रो प्रोसेसर ने। तो पुराने सिस्टम को कहीं ना कहीं लर्न किया गया, उससे सोचा गया कि मैं कैसे उसको बेटर बना सकता हूं फ्यूचर के अंदर। Okay, and execute a better one for किसके लिए, फ्यूचर के लिए। तो इसका एग्जांपल आप देख भी ये भी ले सकते हो, बिजनेस सिस्टम। बिजनेस सिस्टम के अंदर क्या है, कोई बिजनेस आपको स्टार्ट करना नया नया, मान लीजिए आप मार्केटिंग के अंदर जाना चाहते हो और आपने क्या किया, एक मोबाइल वाला बिजनेस आप चालू करना चाहते हो। तो सबसे पहले मार्केट के अंदर जो भी मोबाइल कंपनियां रन कर रही है उसको आपको एनालाइज करना पड़ेगा कि मार्केट किस कंपनी का ज़्यादा है, क्या चाइनीज़ कंपनी का ज़्यादा है, क्या इंडिया के अंदर इंडियन कंपनीज का मार्केट ज़्यादा है। तो अभी हम जैसे डेटा है, चाइनीज़ कंपनी का मार्केट इंडिया के अंदर मोर देन 80% है। उसके अंदर फिर कैटेगरेशन है, क्या 40,000 से ऊपर का मार्केट ज़्यादा है या जो मिडिल रेंज पीपल है 10,000 से 30,000 के बीच में मोबाइल के तो उनका ज़्यादा है या 10,000 से नीचे वालों का ज़्यादा है। तो ऑब्वियस सी बात है जो प्लेटफॉर्म चलता आ रहा है, जो सिस्टम अभी चलता है, उसको आपको क्या करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा और उसके बिहाफ पे आप मार्केट के अंदर एक नया सिस्टम डेवलप करने की कोशिश करेंगे। देखिए the major goal of system analysis and design is, system analysis और डिजाइन का जो मेजर गोल है वो क्या है, टू इम्प्रूव ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम। कहने की वही चीजें हैं कि अगर आप नया कोई प्रोजेक्ट लाना चाहते हो, नया कोई सिस्टम लाना चाहते हो, तो उसका गोल क्या रहेगा कि भाई मैं बेटर कैसे ला सकूं। ऑब्वियसली बात है जो पुराना तो चल ही रहा है उसके अंदर आप क्या करोगे, आप अब जो नई चीज लेके आओगे उसका आप कोशिश करोगे कि अपग्रेड वर्जन लेके आ सको। ठीक है, तो एक क्वेश्चन था, देखिए the system study project includes system system study हम अगर करते हैं किसी प्रोजेक्ट की तो उसके अंदर क्या क्या रहेगा, system analysis रहेगा, सिस्टम डिजाइन रहेगा, इंप्लीमेंटेशन फेज रहेगा या बोथ ए एंड बी। वैसे तो देखा जाए तो मोटे तौर पे अगर ए और बी और सी तीनों होना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन के अंदर मुझे दिया हुआ है ए बी, इसलिए मैं सिस्टम का एनालिसिस भी करूंगा, पहले सिस्टम को मैं एनालिसिस करूंगा और मैं सिस्टम को फिर क्या करूंगा, डिजाइन करूंगा। तो मेरा जो पढ़ाने का अप्रोच यही रहेगा, मैं सबसे पहले आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा, फिर मैं कंटेंट के ऊपर बात करूंगा और उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपको जो भी टॉपिक हम पढ़ रहे हैं आराम से समझ में आ जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक पढ़ो और आगे बढ़ो। Thank you.